दोस्तों जरा सोचिए आप एक ऐसी दुनिया में है जहाँ सूरची रोचनी कभी नहीं पौशती जहाँ पर चारो तरफ गहरे अंदेरा रहता है जहाँ खून जमा देने वाली ठंड होती है और ऐसा दबाव होता है जिसे सहते ही इंसान पल बार में चूर चूर हो जाए तो आपका क्या होगा लेकिन इनी गेराईयों में रहते है कुछ ऐसे विशाल का जीव जिनका आकार फुटबॉल के मैदान से भी बड़ा होता है पर क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर इन जीवों का साइज इतना बड़ा क्यूं होता है आखिर इनको समुद्र की गेराईयों में ऐसा कौन सा 54 प्राश मिलता है जिसे खाकर ये इतने बड़े हो जाते हैं तो आज के इस वीडियो में हम समंदर की इसी अजीब और डरावनी दुनिया में उतरने वाले हैं और आपको समंदर के उन रैसों से रूबरू कराने वाले हैं जिनके बारे में सुनकर आप दंग रह जाएंगे तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें क्योंकि जो आप जानने वाले हैं वो आपके फोश उड़ा देगा तो चलिए बीना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम इंसानों को लगता है कि हम लोगी दर्ती के असली राजा हैं हमारी सिविलाइजेशन दुनिया की सबसे एडवाल सिविलाइजेशन है हमने दुनिया के हर उशकोने पर अपनी बस्ती बसा ली है जहां पर ये दर्ती इंसानों के रहने लाइक थी बर फीले पहार से लेकर गर्मीले रेगिस्तान तक इंसान हर जगे बस चुका है और अपनी अबादी को तेजी से बढ़ा रहा है लेकिन क्या आपको पता है इंसान फिर भी अर्त के केवल 1% इससे पर ही रहता है और आपको ये बात हजम नहीं हो रही होगी कोई बात नहीं इस वीडियो के बाद हजम हो जाएगी तो बात ये है कि अर्त के टोटल बायो मास का जो 78% है वो समुदर में है मतलब की लिवेवल अर्त का 99% पाट तो समुदर में है और इंसान समंदर के अंदर नहीं रहता ये बात हम सब जानते हैं तो दर्ती के 1% इससे पर रहते है छोटे छोटे इंसान लेकिन जो बाकी का 99% इससा है वहाँ पर रहते है बड़े बड़े जानवर और जब बास समुदरी जीवों की होती है तो आपके दिमाग में आ रही होगी शार्क, वेल मचली, बसूरसों, अक्तोपस और खुफसूरसी मरमेड लेकिन ये समुदरी जीव तो कुछ भी नहीं है जैसे जैसे हम समुदर की गैराईयों में जाते हैं इनका साइज बढ़ता जाता है समुदर और भी जादा ठंडा और डरावना होता जाता है क्यूंकि समुदर के तल पर सूरज की रोश्री नहीं पहुंसती जिसकी वज़े से यहाँ पर होता है गैरा अंदेरा यही समंदर की वो जगे है जहाँ पर समंदर के मौंस्टर रहते हैं जिनकी कहानिया हम अजारों सालों से सुनते आ रहे हैं जिसका मतलब है कि इन बातों में कई न कई सचाई तो जरूर है कि समुदर की गैराईयों में आप जितना नीजे जाते हो वहाँ के जीवो का साइज उतना ही बढ़ता जाता है एक छोटे से एक्जम्पल से इसको समझते हैं यह है जाइंट आइजोपोड यह वुडलाउस जैसा एक छोटा सा कीड़ा है जिसको आप लकडी की जू भी गया सकते हैं जो दर्ती पर पाया जाता है और इसका वजन एक ग्राम से भी कम होता है मतलब यह वही छोटे छोटे कीड़े है जो दर्ती पर पाय जाते हैं लेकिन समुदर की गयराईयों में इनका साइज हो जाता है 40 सेंटिमीटर मतलब यह इतना सा कीड़ा जो दर्ती पर एक ग्राम का भी नहीं होता वह समुदर में जाकर 2 किलो का हो जाता है और यह तो कुछ भी नहीं है जरा आप इस पर नज़र डालो यह है जैपनिस स्पाइडर क्रैब जिसका वजन होता है 20 किलो और इसके एक पैर की लंबाई होती है 12 फीट तो चलो जानते हैं कि आकर समुदर की गेराईयों में ऐसा कौन सा 54 प्राश मिलता है जिसको खाकर इन जानवरों का साइज बढ़ता ही जा रहा है तो देखो सबसे मज़धार बात तो यह है कि अब तक दर्ती के जितने लोग चांद पर जाकर चांद को एक्स्प्लोर कर चुके हैं उससे कई गुना कम लोग मारियान ट्रेंच की गेराईयों में गए हैं जिसका मतलब है कि इनसान ने तो अंतरिश को जाद एक्स्प्लोर कर लिया है पर अपनी खुद की दर्ती के समुद्र को अभी तक डंग से एक्स्प्लोर नहीं किया है लेकिन इतना explore तो करी लिया है कि हमको इन बड़े बड़े जीवों के बड़े बड़े होने का रास्तोपता चली जाए और इसका main reason है lack of food, मतलब खाने की कमी समंदर की गयराईयों में ना पेड़ पौदे होते हैं और ना ही किसी तरह का खाने का source मौजूद होता है और समंदर की गयराईयों में रहने वाले जानवर गयराईयों में ही रहते हैं वो उपर पानी पर नहीं आते समंदर की जमीन पर किसी तरह के food का production इसलिए नहीं होता क्योंकि वहां तक सूरज की रोशिन नहीं पहुँच पाती तो अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि जब यहां पर कुछ होता ही नहीं है तो ये जीव खाते क्या है तो मैं आपको बता दू ये जीव खाते हैं marine snow नाम सुनते ही बड़ा क्रीजी सा लगता है लेकिन ये होती है असल में मचली की पौटी नहीं इसके अंदर केवल फिश शिट नहीं होता इसके अंदर होते हैं मरे होई मचली और मरे होई समधरी जानवरों के अफशेश जो पानी में गल जाते हैं इसके अंदर होता है बहुत सारा कच्रा और बहुत सारा फिश शिट और जब ये सारी चीजे गुल कर समुदर के तल पर गिरती है तो ये बर फीतरें दिखाई देती है वाइट कलर के छोटे छोटे गोले होते हैं जिनने खाकर ये DC क्रीचर अपना साइस बढ़ा रहे हैं बिसिकली ये जो स्नो होती है इसके अंदर कोई पॉष्टे का आर नहीं होता मतलब की क्या होता है इसकी क्वांटिटी बहुत कम होती है और समुदर की गहराईयों में ये कब खाने को मेले इसका भी कोई टाइम टेबल नहीं होता मतलब deep sea में खाने की बेंकर कमी होती है और इसी problem का solution जानवरों ने निकाला अपने size को बढ़ा करके क्योंकि बड़े size के जानवर ज्यादा खाना store कर सकते हैं ज्यादा लंबे समय तर सर्वाइव कर सकते हैं जैसे की ये giant aizopode जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के starting में बताया था ये जीव बिना खाये 5 साल तक जिन्दा रह सकता है साथी समुद्र की नीचे का temperature काफी कम होता है जिसकी वज़े से सर्वाइव करने के लिए समुद्री जीवों का ये बड़ा साइज उनके बहुत काम आता है अब आप सोचोगे के बड़ा साइज है तो ज्यादा खाना लगता होगा मगर समुद्र की गयाई में तो खाने की कमी है तो वहाँ पर तो जीवों का साइज छोटा होना चाहिए तो ऐसा नहीं है सिंपल वाशा में समझाओं तो जो बड़े जानवर होते हैं उनको सर्वाइव करने के लिए कम एनरजी की जरूरत होती है उनका शरीर एनरजी को अफेक्टिवली यूज करता है मतलब कि अगर एक चुआ है चोटा सा तो उसको दिन भर में सर्वाइव करने के लिए अपने बोड़ी मास्क का 20% खाना चाहिए ही चाहिए लेकिन अगर एक हाती है तो उसे अपने बोड़ी मास्क का टोटल 4 या 3% ही सर्वाइव करने के लिए चाहिए क्योंकि हाती का 3% चुए के 20% से कई जादा होता है और इसलिए बड़े-बड़े साइज के एनिमल लंबे समय तक बिना खाय सर्वाइव कर सकते हैं वो भी इतनी अंधेरी और ठंडी जगह पर और साथ ही ये समुदरी जीव समुदर की गहराई में मौजूद हाई प्रेशर को सहने के लिए बने होते हैं अगर इनका शरीर नाजुक होगा या दुबला पतला होगा तो इस प्रेशर की वज़े से वो फट जाएंगे समुद्र की गहराई में इनका कचिंगमर बन जाएगा आपको वो सम्मरीन तो याद होगी जो टाइटैनिक के मलवे को देखने के लिए समुद्र की गहराई में गई थी वो लोए की मजबूस सम्मरीन थी लेकिन फिर भी उसका कैसे कचिंगमर बन गया था सोचो इतना ज़्यादा प्रेशर होता है समुद्र की गहराई में और इतने प्रेशर को सर्वाइब करने के लिए अच्छा हटा कटा शरीर ही चाहिए तो इन जानवरों ने अपने आपको समुद्र की गहराईयों के इसाब से ढाल लिया है इनकी उम्र दीरे दीरे बढ़ती है ये सो से डीर सो साल तक जिन्दा रह सकते हैं और इनका साइस समय के साथ साथ बढ़ता जाता है और यही रीजन है कि धरती के नीचे इतने बड़े बड़े साइस के जानवर मिलते हैं जिनकी दर्थी के उपर वाले लोग कल्पना भी नहीं कर सकते लेकिन कल्पना करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका भाई बैटा है आपको हर चीज डीटेल में बताने के लिए सोचिए हमारी दर्थी का इतना बड़ा इस्सा अब भी हमारी पहुंच से बाहर है और वाचिपे विशाल जीव और उनके रहसे में जीवन हमें समय समय पर चौकाते रहते हैं ये अदबुत दुनिया हमें अरबार ये एसास दिलाती है कि धर्ती पर हमारे ग्यान की सीमाई कितनी छोटी है तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसे लगा और ऐसी ही और भी रोमांचा काहनियों के लिए हमारे चैनल मिस्ट्री ओप को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को भी प्रेस करें ताकि अगला रोमांचा वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं हम जल्दी मिलेंगे एक नई रहसे के साथ तब तक आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें